दोस्त बन गया है ना, इसलिए मैं तुम्हें बहुत बड़ी पार्टी दे रही हूँ काफी तुम क्यों बना रही हो? मेरे स्टॉल पर मैं नहीं बनाऊंगी, तो तुम बनाऊगे क्या? स्टॉल तुम्हारा है? हाँ, रोस कितना कमाती हूँ देखो तो एक कॉफी दो, एक सो एक सो? दो सो ये लो रो एक पुँजे मुझे भी दे द ऐ, एक कॉफी 200 कॉफी दो ना एह एह मुझे भी 200 सर्ष़ में यह सब हो क्या रहा है? मुझे भी पिलाएंगी है 200 था नहीं है तेस्ट बहुत अच्छा था, एक और देंगी क्या इसकी तो ला इदर चलिए रे पी, लेना पी न, टेस्ट कर ले, लेना पे चारा, मेरे लिए ही तो वो लोग आये थे वैसे लड़कियों का जूटा, तुम लड़कों को इतना पसंद क्यों है टेस्टी होता है क्या, इतना टेस्टी होता है बोलो, बोलो न, बोलो न अगस्ट अगस्ट, ये अगस्ट क्वोन है तुम्हारा नाम वही है न, क्या मेरा नाम उस दिन मैंने तुम्हे अवास तो दी थी न, उस दिन तो मैं कैजूली मुड़ गिया था तो फिर तुम्हारा ओरिजनल नीम क्या है? आतमा राम और तुम्हारा नाम? कांतमा कांतमा? तुम्हारा नाम जब आतमा राम है, तो मेरा नाम कांतमा नहीं हो सकता क्या, बोलो जरा? हाँ हो सकता है, कांतमा, नाइस नेम, कांती, कांत, ऐसे भी बुला सकता है ना तुम्हारा भी, राज, आत्मा, आ स्टॉप, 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 बस हो गया, थैंक्यू हाई दीदी ही, हाई राम आज वो दोबारा भज गए क्या? हजार तुम्हारे दो सो ओनर के लिए, एश करो, जाओ थैंक्स दीदी बच्चों से काम करवाने वाला डैश, यह डैश क्या होता है डैश? तुम गालियां देने में एक्सपर्ट हो ना, जो गाली तुम्हें पसंद है भूलेख लो पार्टी तुमने बहुत ज्यादा एंजॉइ किया है ना? बहुत गुद बोई गुद बोई ऑगस्ट अटमर अटमर बताया था ना? तुम्हें एक बात बताओ? क्या है? अब ही नहीं, बात में बताओंगी तुमॉरो मॉर्निंग सेवन ओ ग्लॉक मिलेंगे छोटा सा काम है ओके ओके बाई बाई आज शाम को है हैदराबाद के लिए निकल रहा हूँ हाँ, मॉर्निंग तक पहुँच होँगा ठीक है, बाई गाजर का हलवा बनाओ, बनाओ, रोज कहते हो जब बनाती हूँ, तब टीवी के सामने बैटकर बेकाल की प्रोग्राम देखते हो थोड़ी सी हेल्प भी नहीं करते हो मेरी क्या बढ़ा बढ़ा रही हो, अब मैं रिटायर हो गया हूँ ना बिना खर्चे के शादि की सारी तयारी की थी ती मैंने। हर चीज में मैंने Healp किया था। लेकिन आपने कभी मेरी healp की एंग क्या। शर्म नहीं आती तुम्हें हर चीज में टांग अलाती रहती हो। घर में ठीक से खाना नही बना clard ये बच्चों ये सब क्या है शेरिंग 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 दादा जी साथ में मोगरे का फूल लेकर जाना बेकार लोगों के साथ घंटो घंटो चैटिंग करने वाला गूगल लफंगा बदबुदार कपड़ों पर सेंट मारकर फिल्म देखने जाने वाला वाच्चाप लफंगा ट्वीटर लफंगा फेस्बुक लफंगा टिक टॉक लफंगा बापरी बहुत बढ़ गये हैं लफं क्या कर रहे हो प्राक्टिस किस लिए अरे बताता हूँ लाडली तुम्हारे भाईया के लिए हैं मुझ फेर कर क्यों जा रही हो भूत की तरह ऐसे देखने के बचा है वो भिंडी काट सकती है ना मुझे डाट नहीं सकती इसलिए बेटी को डाट कर कवर कर रही हो शादी से बुढ़ों के नरक के मैनेजर हो बुढ़ों का नरक नहीं मा ओल्ड एज होम हाँ जो कुछ भी हो जब मैं प्रेगनेंट हुई थी तब कहते थे कि लड़की होनी चाहिए लड़की होनी चाहिए तो मुझे लगा कि मेरे पती को तो लड़की बहुत बसंद है बात में पता कि जो बेटे अपने बुढ़े माता-पिता को ओल्ड एज होम में लाकर छोड़ते हैं उनके प्रती जो गुस्सा है इसलिए इनको लड़का नहीं चाहिए था और जब खुद का बेटा पैदा हुआ तो दूसरे बेटों का गुसम मेरे बेटे पर उतारते हो पापा पहले स फरस्ट आया था पता है ना अब बस करो अपनी बेटे की बायाग्राफी बहुत जूट बोल लिया किसी ना किसी बहाने से उसे डाट नहीं आपकी जिंदगी का लक्ष बन गया है बस अब तुम कुछ भी कर लो वो तुम्हारे हाथ नहीं आएगा पकड़ा गया बेटी बै पैसे डिपॉजिट कर सकता है मां दस मिनिट पहले लाट साब कहां थे पता है सिनेमा हॉल में सिनेमा देख रहे थे अब मैं उसे छोड़ूंगा नहीं अगर पैसे भरने का कैश रिसीट उसने मुझे नहीं दिखाया तो उसके साथ मैं कबड़ी खेलूंगा कबड़ी डाल दी है पापा पैसे बैंक में ही नहीं एटियम मशीन में भी डिपॉजिट कर सकते हैं थोड़ा अपडेट हो जाई है क्यूं यह जब उल्टी पैदा होई थी तो मैंने सोचा था यह फ्यूचर में मेरा ख्याल रखेगी अगर ऐसी बात है तो आपको ओल्डेज हों में में डाल दूँगी बबर रही है एक अपने भाई को फोन करके किया के कि मातन मैं नहीं खाता हूं आरे पापा इसे तो लाने को कहा है कबड़ी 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 केलें क्या कबड़ी के अ हर्न हा की था अरे हट से हर्प्व हां रहास अरे हटेशतु О,... हर एक प्रॉब्लम का कोई ना कोई सॉल्यूशन होता ही जरा लॉजिकली सोचो या फिर अपने पसंद की मौत मर जाओ हा लेकिन तुम्हारी मौत की वज़े से कोई और ना फंसे ऐसा कोई तरीका निकालो अल बेस्ट फॉर नेक्स सुसाइड अटेम्ट बाए मेरा प्रोजेक्ट मैनेचर मुझे हैरेस कर रहा है मुझे मुझे उसके साथ सोना हो गया मुझे वो अनफिट बताकर पिंक स्लिप देकर जॉब से निकाल देगा आज अगर मैं उसके रिसॉर्ट नहीं गई तो कल से ओफिस आने के लिए मना किया है यह सब मेरे पैरन्स को पता चला तो मुझे जो भी नहीं करने देंगे पर यह प्रॉब्लम तो कॉमन है कुछ समझने आ रहा क्या करूं करो कॉल करो सुपर्वाइजर को तल हम तो कम यह एंड पिक यू अप प्लोई को जानवर लगता है क्या जो पसंद आगया तो उसके साथ मेट करने के लिए ओन करो वाव एट लास्ट यू है टेकन अवंडर्फूल डिसीजन कम आन चलो मज़ा करते हैं क्या हो गया अधर क्या देख रही हो चलो चलते हैं कम आन तेरे साथ सोना पड़ेगा तू मुझे पेंग स्लिप देगा मैं दिखाती हूं मैं दिखाती हूं तुने लड़कियों को समझ क्या रखा है किसको क्या हो गया किसी ने देखा तो नहीं न है जब आप स्ट्रॉंग रहते हो तो कोई अपका कुछ नहीं भी गाड़ सकता बी ब्रेव एंड बी स्ट्रॉंग थैंक्यू यह एट्स ओके लाट सा भाइदराबाद ही जा रहे ना हाँ पापा एंजॉय करने के लिए यही लास्ट यर है जाओ जाते ही एक लड़की को ढूंड लेना उसके पीछे पढ़ना आगे पीछे घूमना उसे पटा लेना हाँ सिनेमा, शिकार, पार्क या पब हर जगे घूमना पढ़ाई का नुकसान हो तो भी कोई बात नहीं है पैसो की जिंता मत करना अरे पैसा देने के लिए मैं बैठा हूँ या बस एक फोन करना और मांग लेना मेरी पूरी जिंदगी गिरवी रख दूँगा तुम्हारे लिए ये बंपर आफर हमारे लिए भी है क्या पापा अरे इस बच्ची की जुबान काफी चलती है इतनी छोटी होकर मेरी बात नहीं मान रही जरा बड़ी हो जाओ फिर दिखाता हूँ बीच में मुंपली बेचने वाले से शादी करवाऊंगा फिर मरते दम तक नहीं प्रेज में फेकेगी हमें निगरानी के लिए उसी को रखूंगा लेकिन बेटे के बारे में जो बोला है वो होकर रहेगा और जब होगा तब तुम्हें पता चलेगा कि मैं ही सही था मेरी वज़े से आपको सरुझुकानी के नौबत कभी नहीं आनकम कर दो वाह क्या दिखता है यह इस बार भी राव ही जीते का विलकुल यार आम ऐसी बात है क्या फर्स डेही बिना नहाया गई है इस कमीने को कैसे पता चल गया ऐसी बात नहीं सर इससे पंगा मत लेना स्मेल सूंकर सारा सीक्रेट बता देता है वैसे इस बॉक्स में क्या है नहीं चेले बाक्स में बैंगन ही नहीं नहीं आर लोकी की भी सब्सी है अअजया क्या है बेंगन के साथ लोकीभी है शभी कहा सर पुलीस की अब कोarte मımızı तोच्व को उसे जैंक एक क्यों एक हुग कि में तुझे हरा दी आना खाहन वाइ कंथ सिर वाइ मぶार्नीष 2016 तु दू हरणी वान बहुत परी है एद बहुत परी है येस- किया? इतना पड़ेगा, इसको तो देख लूँगा अबार भी अगर मैन हार गया तो जिंदगी पर परेशान उन्गा मैं मैं येस मैं यो न्हीं के नूट जेख लियाना जान बुछकर हार गया ना तीन सालों से मैं इसे जीता है लाइफ लॉंग एपी रहेगा वह यह जीत गया यह जीतने की खुशी मना रहा है तो कितना बड़ा बेवकूफ है उसने जिताया इसलिए तू जीता वह को तो दे वह हार गया फिर भी उसके साथ इतने लोग है तू जीत गया है ना फिर भी तेरे साथ तेरा चम चाही है पूरे कॉलेज को ये बात समझ में आ रही है तुझे नहीं आ रही है बंद बुद्धी कहीं का तू? अरे पापरे! क्यों ब्रो? बॉल मुझे रिस्पेक्ट नहीं दे रही है? हाँ? जरा उसको बॉल दे? ये बॉल कैसे रिस्पेक्ट देगी इसको? भागा ले का यह? अरे जरा देरे बात करना? ये क्या प्लान कर रहे हैं? एक तू सीनियरों का सीनियर सुपर सीनियर है. अगर उसने सुन लिये तो पनिश्मेंट, पनिश्मेंट के नाम पर दस बरियाने मांगेगा, तो रुज़ा बॉल मैं डालता हूँ. बापरे ऐसे भाग करा रहा है. इसे रेस्पेक्ट कहते हैं, जरा उसको समझा दे. मैट प्रेक्टिस में तो तू बहुत मस्द मार रहा है, भाई. ठैंक्स यार, रमेश. कैसा है तू? मैं तो ठीक हूँ, लेकिन ग्राउन में फर्स्ट बॉल पर ये तेरी बॉल फट जाती है, बटा. क्या बोल रहा है, बेल सुड़ जाती है, ऐसा कह रहा हूँ, अबे शरम नहीं आती सुझे, मेरे साथ तुन्हें कॉलेज जोइन किया था, मुझे देख, भी टेक, एम टेक, पी एच्डी भी कंप्लीट कर ली मैंने, और इसी कॉलेज में पांच सालों से लेक्चरर हूँ मै अबे तु कब पास होगा भे, अबे रमेश यार, तु पैसों के पिछे पागल है, इसलिए तुन्हे एक बार में ही डिगरी लेकर नौकरी कर ली, और पैसों के पिछे पागल है, इसलिए नौकरी के पिछे भागते रहता है, लेकिन मैं पढ़ाई के पिछे पागल हूँ, इसलिए हिम्मत से पढ़ाई कर रहा हूँ तुझे कोई तकलीफ है क्या भाई कर रेक बोला तुने बेटा पढ़ाई खाखा के तुझे कुछ हजम नहीं हो रहा है इसलिए अपना पेट दख कितना बढ़ गया बस थोड़े दिन और रोग जा बेटा बूढों के पेंशन के ल सब्सक्राइब करना चाहता था मेरे बाप नेंजीनिएरिंग कर लेंजी निए इंगिनियरिंग कर ले कहकर earrings कॉलेज में डाल दिया lectureसमाज में नहीं आता है दिमाग खराब होता है मेरा गता है मेरे arrangements के कि बैच पर बैच उपमा खाने की तरह आराम से निकालते जा रहे हैं ये बेकार की इंजिनियरिंग शनी की तरह मेरे पीछे पड़ी हुई है यार मेरे जिन्दिगी पूरी तरह बरबाद हो गई क्या कहा बड़े साथ के खिलाब जाने की सोच रहा है ना गुलपपा अगर वो नहीं होता तो मेरी जिन्दिगी ही नहीं होती अभी जो हम सांस ले रहे हैं उसकी वज़ा वो बड़े साथ ही हैं उन्होंने हमारे लिए अपनी शादी तक नहीं की अमीर घराने में पैदा होने के बाद भी हमारे साथ रहने के लिए उन्होंने अपनी साथ दरकिनार कर दी इतने महान है वो तो सब कुछ बंद करके हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें बैठना पड़ेगा बड़े साहब परवत की तरह है अगर उनसे टकराएगा तो तुझे ढूंडने में हमें काफी साल जाएंगे मत कर प्रविन आइछ झोड़ोंगा उसकी वजह से मेरी राजनीती मिन्टे में मिल गई उसने मेरी जमीन मेरी बेटी के नाम पर लिखकर उसको मेरी नजरों से दूर कर दिया नहीं चोड़ोंगा बाल भी बांका नहीं कर सकता तू उनके खिलाव जाने के लिए हम ही नहीं तेरा बाप भी तेरा साथ नहीं देगा अरे बड़े साहब ने सब का इतना भला किया है और तुने इलेक्षन में जीतने के लिए वोट की सहानुभूती के लिए अपनी बीवी तक को मार दिया तुझ जैसा इंसान अगर राजनीती में रहेगा तो पूरे गाव को गंदा कर देगा तेरी परचाई तेरी बेटी पे ना पड़े इसलिए वो उसे तेरी नजरों से दूर रख के पड़ा रहे हैं यह बड़े साहब हमारे लिए भगवान से कम नहीं है भगवान ही है अगर उनकी खिलाफत करने की कोशिश करेगा तो मैं सोच लूगा कि मेरा कोई बेटा नहीं था बड़े साहब जब तक हैं मैं राजनीती नहीं कर सकता मेरे बेटी के नाम पर की गई जायदाद मुझे वापस नहीं मिल सकती किसे बड़े साहब को इतना बड़ा कलीजा किसका है एक है यह क्या बस है यार इतना एक्सिलेटर दवाने के बाद भी भागने रही है इस बस में तोदेखो सीट कितनी छोटी बश सीट तो उतनी ही होती है हमें अपनी सीट को कम करना चाहिए और भाई थीक सी बेठू ना कि ऐसे क्या देख रहा है अरे लगता है मैंने उस लड़की को कहीं देखा है बस मैं फेस ही नहीं देख रहा तो फिर बैक में तुझे क्या दिखाए दिया इससे कुछ दिखाए दिया होगा यार जाने दे इस बस को मैं बम से उड़ा दूँगा अरे उसने बोला बम रखकर उड़ा दूगी इसका मतलब तुने जो कहा है अगर वो सही हुआ तो जल्दी ही इस शहर की सारी बसे ब्लास्ट हो जाएंगी अच्छा बस को उड़ाने वाले हो कौन सा गुरूप है तुमारा है इसका O पोजिटिव है और मेरा B पोजिटिव है सार मेरा ए निंगेटिव रेयर गुरूप सार ब्लाड बंक में कई बाद डोनेट भी किया सर मैंने मैंने तुम लोगों से ब्लाड गुरूप पूछा है क्या अहां सर यह आटो मोबेल एंजिनियर है और यह में कंप्यूटर्स मैं यह पूछ रहा हूं कि अलकाइदा से हो इंडियन मुजाहिदीन से हो या अलकाइदा से हो I.C.S. से हो या फिर सिमी से हो यह सर मार्केट में आ हुए नए सिमकार है सर परे सिमकार नहीं है टेररिस्ट गूरूप से टेरिस्ट हम नहीं वो लड़की है सर लड़की तुमारे ग्रूप में फीमेल टेररिस्ट भी है यह साथ नहीं सर वो बस में है चे महिने से तुभी लोगों को ढून रहा था इतने तिनों बाद हाथ लगे हो चलो जल्दी स्टेशन फायर स्टेशन क्या है सर शाट आप पुलिस स्टेशन सर यह दोहजार के लिए लड़की की लिए लड़की की लिए लड़की की लग रहा लग रहा लगरी है अधिक काफी तुनों से नहीं खाया वर्षा ठीक है चल तेरी मर्से की पूच्छी मेरी काफी मेरी चिट्टी चेली अड़े छोटी बच्च्ण चिट्थी मेरी है अपने भाई को बाहों में ले रही है दो मिनिट मैं पढ़के देदूगा आपको चुड़ी यह क्या कर रहे है तु अरे मेरी वाइफ है कि उसकी वाइफ है उसको चिपक कर फेरे क्यों ले रही थी है भगवान अल्ला जीजस उस डाइरेटर के ब्रेन में बुलेट घुसा नहीं है बुलेट्स लगता है लड़की थोड़ी डिस्टब है बुलेट्स किस लिए फिल्म तो अच्छे थी प्रिया वो दोनों तो बाइक लेकर आने के लिए सर्विस सेंटर गये हैं हाँ क्या अच्छा अब प्लीज जरा साइड में रोगा मुझे उतरना है या त्यांक्यू सो मच प्रिया इल कॉल यू बैक दोखें और गया माँ गया में प्लीज जरी जरी तो हाँ में वो मुझे खीचा क्यों वो तो मुझे स्यूसाइड करने जारी यसलिए उत्यद्यड है और मैं इतनी सुन्दर लड़की स्यूसाइट करेगी क्या, सुन्दर हूँ इसलिए टच करके जूट बोल रहा है क्या, आखिर तुमने मुझे टच क्यों किया हलो, हलो, क्या है यह, क्या कह रही है, वो समझ में आ रहा है, तो उसको कवर करने की कोशिश कर रही है बात वो नहीं है, तो क्या बात है, ब्रेन में बुलेट्स उतार होगी, क्या, बस में बम लगा कि उड़ात होगी, वो बेकार सी बस को परमिशन देने वाले आर्टियों को बम से उड़ा दू, ऐसा लगा मुझे, वो नहीं है ना, इसलिए, उस बस को जिसने परमिशन दिया ह उसको उड़ा देना चाहिए और आइमेक्स में मैंने वो स्लिप क्यों रखा पता है वो सिनेमा डायरेक्टर है ना इतनी देर से क्लेवेज ना भी क्लेवेज ना भी आखिरकार उसने हम लड़कियों को समझ क्या रखा है तो इसलिए तुम उसके ब्रेन में बुलेट उतारना क्या बात कर रही हो तुम मैं तुमको बचाने के लिए था मेरी मती मारी गई थी लगता है हट हो गया सौरी कहना चाहिए ना ए प्रभास महेश बाबू बवन कल्यान ए सुबराओ एलाराओ पुलाराओ रामराओ अगस्त में असाड का सेल हर ब्रांड पर भारी चूट अग राइटी है वान मिनिट अरे बापने ये तो वापस आ गई गाली दे रहे हो क्या हाँ गाली दे रहे हो कैसे मर्द हो तुम खुबसूरत लड़की को गाली दे रहे हो पसंद नहीं आया मुझे अरे ये फिर से शुरू होगी तुम्हारा तरीका बहुत गलत है खुबसूरत लड़की को गाली देने वाले मर्द I like your frankness वो लड़की इतने डिफिकल कैसे हो सकती है यार अगर हम पास जाते हैं तो दूर जाते हैं हम दूर जाते हैं तो आघी कहती है ये सब समझने के लिए अनुभाव चाहिए वैसे मुझे भी इतना अनुभाव नहीं क्या लड़की है यार यह तो वही है अरे बापरे यह दर यारी है हाई ए लाइट लो कल तुम परिशान थे यह देखकर मैंने आक्टिंग किया था सुना तुमने हमारे दोस्त के साथ खेल खेला है फ्रेंड्स ओ फ्रेंड्स है यह लफ ट्रैक ऐसा कुछ है जी जी इरी बेवकूफू के साथ तुम हाथ रखो कोई बात नहीं तुम यहां कैसे कॉलेज आई हूँ तुम पहले कभी नहीं देखा जब अभी आई हूँ तो पहले कैसे देखोगे इससे पहले कहां बढ़ रहे थी तुएर्स वाइजएक में पढ़ाई करने के बाद मेरे पेरिंस ने सादनली यहां ट्रांसफर करवा लिया तो फिर फोन नंबर दीजे फोन नंबर नंबर क्यों चाहिए हे भगवान अलाजीजस इनको थोड़ा दिमाग दो सपोस मैं स्कूटी से आ रही हूँ तुम ट्राफिक कॉंस्टेबल हो कॉंस्टेबल मान लो तुमने मेरी स्कूटी रोगी क्या मांगोगे लाइसेंस अच्छा कम से कम पी उसी है या नहीं तो पांस्टो दे दो सी आए को में मैनेज कर लूँगा परसकायब दोस्त को फोन लगाओ और पैसे मंगोगा दो इसलिए मैंने फोन नंबर मांगा अरे बापरे इसको नंबर दिया तो जेब भीड हो जाएगी हम ऐसे भी सैलफूण का इस्तमाल नहीं करते रेडियेशन डेंजर। मैंहाम नहीं सुससल absorption करने मैंटर इसका क्या मतलब है अरे तो बताना मैंटर मतलब ब्रेइन करेक्ट मै northeast सुना था शियादा देर बात करने पर ब्रेन काम नहीं करता, वही मैटर काम नहीं करता है, सेलफ़ॉन अवाइट करके अच्छा काम कर रहे हो, देख ले पहले हैं कि नहीं, यह तो फज गया, मुझसे दोस्ती करोगे, चलो, अर्जिंट, कहां पर, दोस्ती की है, नहीं आओगे, रुको तो, चलो चलते हैं, ए कहां जा रहा है, इसके और मेरे बीच में सौ सीक्रेट होंगे, सब बताना पड़ेगा, क्या, दीन ने बारा बजे मिलने को का है, मोशन हो रहा है, हॉस्पिटल चला गया है, बोल दे काफी तुम क्यों बना रही हो, मेरे स्टॉल पर मैं नहीं बनाऊंगी, तो तुम बनाऊगे क्या, स्टॉल तुम्हारा है, हां, रोज कितना कमाती हूं, देखो तो, एक काफी दो, एक सो, एक सो, दो सो, टेस्ट बहुत बढ़िया होगा, ये लो, पर एक ग्लैस मुझे भी धशिए क्या हूं, तो, कॉभी देघर, एक काफी 2 दो, काफी दो हूं, ये मुझे भी तशल में इस सब पर चारा, मेरे लिए ही तो वो लोग आये थे वैसे, लड़कियों का जूटा, तुम लड़कों को इतना पसंद क्यों है? टेस्टी होता है क्या? इतना टेस्टी होता है? बोलो, बोलो ना, बोलो ना अगस्ट अगस्ट? यह अगस्ट कौन है? तुम्हारा नाम वही है ना? क्या मेरा नाम? उस दिन मैंने तुम्हें अवास तो दी थी ना? उस दिन तो मैं कैजूली मुड़ गिया था तो फिर तुम्हारा ओरिजिनल नीम क्या है? आतमा राम और तुम्हारा नाम? कांतमा कांतमा? हाँ, स्टॉप, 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 बस हो गया, थैंक यू हाई दीदी ही, हाई राँ आज वो दोबारा भज गए क्या हजार तुम्हारे दो सो ओनर के लिए एश करो जा थैंक्स दीदी बच्चों से काम करवाने वाला डैश यह डैश क्या होता है डैश तुम गालियां देने में एक्सपर्ट हो ना जो गाली तुम्हें पसंद है भूले खलो पार्टी तुमने बहुत ज्यादा इंजॉइ किया है ना बहुत गुद बोई गुद बोई ऑगस्ट आटमर रम बताया था ना तुम्हें एक बात बताओं क्या है अभी नहीं बात में बताऊंगी तुमॉरो मॉर्निंग सेवन ओग्लॉक मिलेंगे छोटा सा काम है ओके ओके बाई बाई प्याव मिलेंगे याव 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 कि अव चीवे प्यूवे जोपी चीवे वाव अव कि तो भी अरे मुझे पकड़ के दीखा ओगस्ट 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 ये सुभा हो गई यॉया अरे देखो भाई बड़े साब आ रहे है वह अरे बड़े साहब आ रहे है अरे अरे आ गए अरे आ बड़े शलो चलाओ नबस्ते बड़े साब नमस्ते बाले साहब क्यों भाई MP वो पावर पॉइंट इसु का क्या हुआ वो दिल्ली वाले तो देने के लिए तयार है साहब हमारी लोगी लेने के लिए तयार नहीं है बिल्कुल बड़े साहब उसमें सो जो धुआ निकलेगा न उससे हमारी फसल खराब हो जाएगी हमारी जमीन भी तो बंजर हो जाएगी तुम सबका मिलाकर करीब सौ एकड जाएगा, बड़े सापका अकेले उससे जादा जाएगा हमारे खेतों तक बिजली नहीं पहुंचती है, इसलिए आधी जमीन पर खेती नहीं हो पा रही है अगर पावर प्लांट लग जाएगा, तो जमीन का कुछ ही इससा जाएगा सब मना कर देंगे तो आस्मान में लगवाएगे, कुछ भी हो इस जमीन पर ही बनवाना पड़ेगा ना, हजार एकर जमीन में खेती करनी है तो सो एकर जमीन का त्याग करना पड़ेगा प्लांट में जो जमीन जाएगी उसके लिए हम पैसा मागेंगे, हमारे बच्चों को नौकरी देने के लिए कहेंगे हा लेकिन प्लांट के लिए मना कर देंगे तो नुकसान हमारा ही होगा आप थोड़ी सी जमीन का त्याग करोगे तो आपके बच्चों का भविष्च बहुत अच्छा हो जाएगा प्लांट लग जाएगा तो आपकी सिंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी आप सब मेरी बात से सहमत है ना मजटो करेंगे होगा हो आपकी करेंगे वालेश通 इख करेंगे और लुप एक ने है आपकी करेंगे है हमारे MP और ML अच्छा काम कर रहे हैं ना इस बार हम इनको ही वोट दें क्या तुम दूसरी पार्टी के खिलाफ लड़ रहे हो इसको बीच में ना लाते हुए तुम इनके बारे में भला करोगे ये सोच कर तुमने जिताने के लिए कहा था इन लोगों ने जिता दिया तभी मैंने तुमसे कहा था कि इनका विश्वास कभी मत तोड़ना कोई भले ही कुछ भी बोले हमारे अधिकारी हमें ही टिकिट देने की बात कर रहे हैं अरे ये क्या कर रहे हैं हे, अपना मो बन करके शान बैटो, बैट जाओ, नालाइक कहीं कहा, कौन होता है अधिकारी, अधिकारी वो होता जो वोट डालता है, इन्होंने जो तुम्हें अधिकार दिया, तुमने उसका फायदा उठाया, मैंने कहा था इस धर्ती पर खून का एक कत्रा भी नहीं बहना चाहिए, तो गलती करेगा, तो क्या मैं खामोश होकर देखता रहूँगा, उठाकर फेग दो इस धोके बास को, सब के सामने उसने मुझे लाद मारी, मेरे लाद से उसकी धर्कन ना रुख जाए, तो मेरा नाम बदल देना, देख लूँगा इस आत्मी को, ज़रा टाइम आने दो मेरा, उसके बारे में सोचना छोड़ दीजे, आने वाले इलेक्शन उसके जगार किसी अच्छे इंसान को जिताएंगे, प्रकुप है प्रहुप एह बारे जाएंगे, भिएब झानिरे को ज़रा बारे से खुँप मेरा लाएंगे, को इस जमीन पर खुन का एक कत्रा भी नहीं बहना चाहिए लेकिन मेरा ही खोन बह गया बोड़े सहाब वो यहां का तो नहीं था लेकिन उसने आप पे हमला किया इसका मतलब यहां के ही किसी आदमी ने ये करवाया है वो चाहे जो भी हो मैं उसे छोड़ूंगा ने शिव रहने दो चल दबाजी करेगा तो मासूम लोगों की बली चड़ेगी इस मामले की तैकिकात करने के लिए पुलिस वाले हैं यह उन्हीं पर छोड़ दो पुलिस वालों की कहानी हम सब को पता है उन्होंने बड़े सहाब को रोकने की कुशिश की जिसने भी ये किया है और इन सब के पीछे जो भी है उसे ऐसी सजा देंगे कि उसकी रूह भी अपनी मौत के बारे में सोच के काम पुठेगी कोली चलाने वाले के दाहिने हाथ में दो उंगलिया नहीं थी ए चलो रहे अरे लड़की ए लड़की चोर रुको अरे अरे पकड़ो पकड़ो उसे अरे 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 रुको अरे क्या कर रही हो अरे कहां जा रही हो अरे सत्यानाश मंदिर का सामान चोरी कर रही है कल यूग नहीं है पन्डी जी ठंडी का मौसम है सत्यानाश पहले उसे पकड़ो जाओ अरे बाप रियाक्षत की प्लेट भी चोरी कर ले गई अरे मेरी नौकरी खतर में पढ़ जाएगी अरे सुनो अरे सुनो अरे सुनो अरे इतनी सीधियां चड़नी मुश्किल है इसलिए आशिरवाद के लिए भगवान का सामानी उठा लिया आशिरवाद नहीं पंडी जी शा मतलब कि मेरी शादी से एक घंटे पहले मेरी दादी घंटी बजाकर ऊपर चली गई मेरी शादी एक साल के लिए पॉस्पॉन हो गई कुछ ना तो में ही मैंने ये कारेक्रम कर दिया शादी पॉस्पॉन हो गई ये कहकर पंडी ची पहले शादी करवाईए डिलिवरी हो गई तो शादी से पहले मा बन गई कहकर रिज़त चली जाएगी ठीक है तो शादी शुनू करते हैं चल मोटू आजा अरे मेरी पॉकरम करते से मैं माबाप की याद नहीं रही थी सुनो मा मा कहो अमँ नहीं डारलिंग मा तेरी तो लाट बारूंगे तो टोट जाएगा अभी इतनी वालेंट्ली है तो सबको सालेंट्ली कैसे कर लिया थोड़ा धीरज रखो डारलिंग कमीने कहीं के तब तुमने कहां सीख लो और अब धीरिज देने को कह रहे हो अ मामे बंडित जी डिलिवरी होने वाली है शुरू कीजिए चलो ठीक है मंत्रबाद में पहले मंगल सूतर की बात करूँ यह लड़का भी कब नहीं है मंगल सूतर निकालो मुझे दो उपर उठाओ उठा लिया अरे मोटा हो गया है दिमाग नहीं है क्या चलो उठाओ ओओ ठाओ ईठाओ फ़िन ऑच़ने के लड़के उठाओ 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 एक नमबर कर मूर्ख प्रानी है अरे मंगल सूतर चोटी में नहीं गल्यैने बान तुछ जलाए शाधी करने मूर्ख वाउब इिकली मिरेकल शाधी कर दीने डेवर्य कांगरेक्स वैद जी सुनिया वैद जी अगर एक मुझे बौका दें तो दुलहन को अरुंदती लक्षतर दिखा के चला जाओंगा मैं दिखा दीजी मुझे यहां तारे नजर आ रहे हैं अगर ज्यादा बात करोगे तो यहीं गाड़ दूंगी यह गुस्सा वहां दिखा दी तो यह नौबत नहीं आती आज तेरी तो इतनी जल्दी में कहां जा रहे हो पंडीजी क्या हो गया पतागी न यह लड़की तुझे कहां मिली भाई यह तो बिना गालियों के बात ही नहीं करती भड़ा सहन कर लेजे पंडीजी जिम्मेदार तु है गालिया मैं सहूँ आज शादी करवाई है बच्चा पैदा होने के बाद आशिरवाद देख कर जाएगे सहना तो पड़ेगा ही शास्त्र से तुम लोग चाही भटक गए मैं नहीं भटक सकता यह मेरी जंदिगी की पहली शादी है लड़की हुई है यह बेटी पैदा हुई है खुशी की बात है को दो इता हुई है जाए मोटू अर्य मोटू क्या हुआ क्या हुआ यह धर किलेशन पंदी जी मुझे थे मुझे हाँ जाए क्या आज़ देखने जाता हूं मालक्षमी है इसका नाम क्या सोचा है मेरी दाधी मा तुचुब कर तुम बोलो मैं शादी तुम ही करवा रही हो तुचन दान करन तुम ही करो मधू तुम कहीं मेरी डारलिंग पता नहीं कैसा ट्रेंड है पार्क में सुहागरात एम्बुलेंस में शादी, हॉस्पिटल में डेलिवेंगी, तुम लोग शास्त्र के अनुसार चलोगे, या मोटू की तरह ओम नमस्षिवाय, क्या है? उनकी तरह ओम नमस्षिवाय, क्या? बोलो, बोलो, बोलो ना? इसे अब तक इसे ने टच नहीं किया है, सच में? दिखने में तो अच्छे भाले दिखते हो, एनी प्रॉब्लम? चीचे, ऐसा कुछ नहीं है, हाल ही मैं इसे एक लड़की ने टच किया था, भाले ही मुझे उसक चार बड़े और चार अक्षत, और साथ फेरें, इतना काफी है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मान लिया ना तुमने? ऐसी स्टोरी लॉलीपॉप खाने वाली लड़कियों को सुनाओ, वो मान लेंगी, मैं नहीं मानूँगी पकड़ो, पकड़ो, पकड़ो बाइदवे, बच्ची का अच्छा नाम रखा तुमने? मेरे बहुत करीबी इंसान का नाम है वो तुम्हारी मा का नाम है क्या? नहीं, मेरा है मधू, मधू मती स्वीट नेम तेरी बेटी यहीं पर पड़ाई कर रही है न? मेरी बेटी, उसे मेरी नजरों से और कितने दिन बचा कर रखेगा तो बोड़े साब एए, वो देख, राओ की जिन्दगी में मज़े ही मज़े हैं अरे, सुन रहे हो क्या? काम हो गया? मेरी है मतल्ग मतल्ग मेरी है लाइन क्रोस मत करना एगो बरबुद्धी दोबारा टंक स्लिप हुआ ना तो मार देंगे किसी को नहीं छोड़ूगा सेंदल के साथ तुने जगडा क्यों किया? उसने क्या का तुमने सुना नहीं? नहीं सुना आ तो भूल जाओ क्या बोला बताओ मैं भी उसको मारूंगी पूछ रहा था काम हो गया क्या अब ओके न? तुम्हें बुरा लगेगा इसलिए मैंने नहीं बताया शान्त हो जाओ इसमें बुरा लगने जैसी क्या बात है? ए ए सेंदल काम हो गया शादी हो गई बच्चा भी पैदा हो गया तुम बुरा मत मानना इसी के लिए तुने ये सब किया रहा अगर इसे तेरी लाइफ से निकाल नहीं दिया तो मैं एक बाप की आउलाद नहीं शादी की दिन ही बच्चा पैदा हो गया ये सब को पता चलेगा इसलिए तुमने जगडा किया करेक्ट अरे पागल कहीं की पागल कहीं की बचाओ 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 इसने ही बिना उंगली वाले को बंदूग बेची थी इतना मारने के बाद भी उसके बारे में नहीं बता रहा है सब्दा गन मैंने उस आद्मी को नहीं बेची मुझे नहीं मालूम मुझे नहीं मालूम तुने उसे गन बेच दियो तुझे नहीं पता कि वा को रहा है पबल शिव अगर बगल में है तो बड़े साब का जासूस ही है समझो उसके करीब भी नहीं जा सकते हमारी तलाश में वो आ रहा है इस बार तो शिव को मारना ही पड़ेगा उसके बाद उस बोड़े का काम तमाम करना होगा फ्रेंड की बेटी की शादी है कहकर जल्दी में हाइद्रबाद ले आए अक्षर डालते ही क्याप में बैठा दिया अरे यहां तक की कहाना भी नहीं खाने दिया इतनी जलबाजी में आप कहां जा रहे है तुम्हें सच में लग रहा है कि तुम्हें शादी में लेकर जा रहा हूं? कुछ भी, लाडले बेटे से मिलना है. अच्छा, जब कभी हम कहते थे तो साफ साफ मना कर देते, अब बेटे की प्रती इतना प्यार कहां से उमड आया? प्यार व्यार कुछ उमड नहीं आया है, शौक लगा है मुझे, फोन पे जो तुम कवर कर रही थी, वो सुनकर मुझे डाउट हुआ और मैंने यहां पे फोन फ्रेंड किया, और तुम्हारे बेटे के इंक्वारी करवाई है, छे मैने से मैं उसके पीछे लगा हूँ, और सारा है, वो बेकार लड़की कौन है, वो पता चल जाएगा, अब पकड़ में आया है तुम्हारा बेटा, अगर उसे वो लड़की चाहिए, तो मैं उसे अपनी देहलीज पर भी कदम नहीं रखने दूँगा, ए कार रोक भाई, कार रोक सुधा वो अपना ही बेटा है ना, तो मेरा बेटा यसे हो सकता आ, आपको दुनिया का हर लड़का मेरे बेठे जैसा ही नजर आता है, पंगल हो गयले है यहां एक बेकार लड़की है, लेकिन यहां तो इसके सारे दोस्त बेकार है, अरे पापा, अरे उतारो, उतारो, मा, आओ, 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 पापा, थैंक यू बापा, थैंक यू सो मच, एक दम करेक्ट टाइम पर आये हो, सच में मुझे बहुत खुशी हो रही है, बिल्कुल सब्टेम्बर है, अरे यह कहीं फसाना थे, वहीं लड़की है क्या, पापा, पेरिंस, कंग्राट्स अंकर, आपके बेटे ने कैंपस इंटरव्यू में हिस्ट्री क्रियेट कर दी है, मंथली 3 लाक साली, लगता है, पापा का ब्रेंट ब्लास्ट हो गया है, आपके वन यर स पबलिक के सामने तो इज़्जत मत उतारो, अंकल, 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 इसको पार्टी देनी चाहिए, लेकिन स्पेशल ओकीजन है, तो आपको देनी चाहिए, शारे बच्चों को पेपर मेंट खिला दो, पेपर मेंट, नो, क्यों, क्यों, आपके बेटे ने हिस्ट्री सासुराल का दर्वाजा लग रहा है, होटल तो बिलकुल नहीं लग रहा, वही अंकल, सासुराल का दर्वाजा है, ये, फिल्म रिलीज होने के बाद कस्टमर को रिष्टेदारों की तरह त्रह ट्रीट करने वाला नया कॉंसेpt, वो सूपर हिट था और ये सूपर हिट है, मैंने तुझे कॉलेज बुलाया था ना उस लड़की को दिखाने के लिए। अर्जेंटली ससुराल आना पड़ा मुझे यार। बापरे, इस उमर में भी तेरी एक और सेटिंग है क्या। तुझे सिलूट है भाई। अरे ससुराल मतलब होटेल है यार। तू भी जल्दिया, साथ में खाना खाते हैं। अच्छा, तो बताया क्यों नहीं, अभी आ रहा हूँ। रुकरे चपडगंजू। मैं, मैं। हाँ, तू ही, आहिल्या, हाँ, आई, आई, दमाज जी आए हैं। स्वामी, नदी में नहीं गए। स्वामी, बताया था ना, नया कॉंसेप्ट है, पैर धुलवाने के लिए बोल रही हैं। ओ, पैर धुने के लिए कह रही है। वो बुड़ी तुम्हें दमाज जी कह रही थी, और ये तुम्हें स्वामी कह कर बुला रही है। मुझे बिना बताया, कोई दूसरा चैनल तो नहीं खोल लिया तुम्हें। मेरे पास जो चैनल है, वो भी मैं एक मैने में एक बार देखता हूँ, दूसरा कब खोलूँगा। चलो, चलो। दामाजी चिट निकाले, बंपर आफर है। बंपर आफर है। डेंजर है। अरे बापरे। आए आए, जीजा जी के लिए खाने का इंतिजाम करो। वाह, सब तहस नहस हो गया। मैं यह कह रहा हूँ, यह जो पत्ता दिया है ना, वो तहस नहस हो गया है। इसलिए दूसरा चाहिए। अरे सुनो ना, मुझे एक नया पत्ता दो ना। यह लो। सुनो, भतीजों को बहुत भूक लगी है। ध्यान से परुसना उन्हे। खाना बढ़िया है ना। तू साबून से मलने की कुशिश करेगा। तो वो ग्राइंडर से पीस देंगे। एक तो मेरे पापा को पता ना चल जाए इस बात का मुझे टेंशन है। और तेरा अलग ही चल रहा है। पहुच गया, पहुच गया, पहुच गया, पहुच गया, गहन्डे की ओलाद। दामा जी, मतलब आप मेंसे किसका पती हूँ है। इसमेंसे एक पर्ची निकालिए, उसमें जिसका भी नाम आएगा, एक गंटे के लिए उसके पती बन सकते है। आरहा गंटा काफी है, यह निकालता हूँ। यह चितरा, तो फिर बिस्तर कहा है। क्या। अरे दीदी के बारे में पूछ रहा हूँ। आपका मिस्तर अगल वगल है क्या। तुम कोन हो। दीदी। स्वामी, ऐसे क्यूं देख रहे हैं। लूंगे पहन के काम पे लग जाए। लगता है मुझसे भी तेज़े स्पीड है। चलो, चलो। अरे जाइए, जाइए। यह लड़की यहां क्या कर रही है। अब तो यह गया। अरे शांतार आओ, शांतार आओ। कहां जा रहे हैं। चलिए यहां से। आप मा के ज्यादा करीब हो या पापा के। नानी के। खाने से पहले एक निवाला लेकर उन्हें याद करके बगल में रख दीजे। वो जहां भी होंगी उनका पेट भर जाएगा। वह आप रहे हैं। इतना बड़ा धोका, एक घंड़े का पती बताकर बावर्ची बना दिया। इसकी तो मैं जा रहा हूँ। कहां जा रहे हैं आप, पहले काम पूरा कीजिए। अरे कुछ नहीं करूँगा, क्या कर लोगी। जाकर पत्ते धो ये। पत्ते धो जाकर। जाते हैं कि नहीं। इतना खुश तो मैंने तुम्हें पहले कभी भी नहीं देखा। ए, अंकल के लिए दाल मखनी और आंटी के लिए बेंगन का भरता लेकर आओ। ये बहुत पसंद है इने। ये सब तुम्हें कैसे पता बेटी। आदा खाना हो तो आपने उसी के साथ खा लिया ना। कुछ और पीशने का इरादा था। लेकिन यहां मिर्ची पीश नहीं पड़ों है। कोई उम्मीद मत रखो, चुप-चप पीशो। अंकल मैनेजर है क्या, बैंक मैनेजर है या लाइसी मैनेजर। भूजरगों के नर्क के मैनेजर। ओल्ड एज होम में, आप ग्रेट हो अंकल। आज के जमाने में ऐसी सर्विस कौन करता है भला। आप मुझे बहुत पसंद आए। यह सब इनको पसंद नहीं आता है। पसंद नहीं आता। बिल्कुल नहीं। तो फिर आंटी को डिवोस दे दीजे। इस जन्म के लिए यह भूत काफी है। क्यों भाई। एक गंड़े का पती बनकर गंटा बजाने का इरादा था। जाओ लुगी पहन कर काम पर लग जाओ। जाओ। दमाद जी घर से जा रहे हैं। बिल भर दिया क्या। क्या कह रही हो सासुमा। ससुराल में खाना खाने के बाद कोई दामाद बिल भरता है कभी। मेरा फोन चोड़कर कुछ भी वांगो दे दूँगा। एक मिनटा। क्यों और राज। सुना है तुम किसी बेकार लड़की से प्यार करते हो। पाप, मुझे सब पता है किसी बेकार लड़की से प्यार करने के बजाए। उस लड़की से प्यार कर सकते थे ना। नहीं, नहीं, उस लड़की से प्यार करते तो कितना अच्छा होता है। मधू से? आहां, एक घंटा, एक मिनिट की तरह बीद गया। इस ससुराल में इसने हमें इतना खुश रखा है। अगर तुझसे शादी करके ससुराल आएगी, तो हमें कितना खुश रखेगी। पापा, आपको मधू पसंद है क्या? बहुत पसंद है। तब तो वही बनेगी आपकी बहू। तो तू प्यार करता है वह लड़की। फर्स टाइम, फर्स टाइम आपने मुझसे कुछ मांगा है बापा। अगर वह मैंने पूरा नहीं किया तो मैं आपका बेटा नहीं हूँ। क्यों मा? इस सिकंड सिप मैंने जिससे भी प्यार के है अपने दिल से निकाल दूँगा। मधू से प्यार करना स्टाट कर दिया है मैंने। और इतना ही क्यों। नेक्स्स फादर्स डे में आपको मधू को बहू के रूप में गिफ्ट दूँगा। इस मैं प्रॉमिस। एक मिनिट हां। बस एक मिनिट। क्या हुआ जी। यह क्या है। मेरे लिए। मैंने बस इतना कहा कि वो मुझे पसंद है। तो बस एक सेकंड में उसने अपने प्यार को छोड़ दिया। क्या कहू। शांता रहो। अरे शांता रहो। एक घंटे पहले तू आने वाला था। एक घंटे में पूरी जिदिगी तबाव गई। खाना बनाते बनाते खुद पक गया। क्या क्या हुआ। अरे यार वह सब बात में बताता हूँ। अरे शांता रहो। देरा बेटा जिस लड़की से लव करता है यह वही है क्या। पता है। पता चल गया। अभी। लेकिन तुझे कब पता चला। लेकिन इस लड़की से वह अभी प्यार करता है। मतलब वह लड़की कौन है। और यह लड़की कौन है। अरे नहीं चाहिए वीटी। यह लड़की है मधू। और वह कोई बेकार लड़की थी। अंकल लीजे ना। भाण में कहीं मिठाई। यह जो दिमांग में टेंशन दे रहा है और तुम मिठाई खिला रही है। मेरा शुगर वैसे ही बढ़ रहा है। अरे मेरी बात सुन यार। वह लड़की यह लड़की है। नहीं नहीं। यह लड़की है मधू। वह कोई बेकार लड़की थी। क्या हुआ रे। हर कोई अपने ब्रह्म में रहता है। ऐसा मेरी दादी कहती थी। पहले यकीन नहीं था लेकिन अब यकीन हो गया। तेरी किस्मत तेरा करम। जा। यह क्या। यह खुद कंफूजन में और मेरी किस्मत को ललकार रहा है। अरे अपना राम। तुने शांता राम को अच्छा उलू बनाया है। और मुझे जूठा बना दिया। उसकी समाज की वज़े से मेरा दिमाग गरम हो रहा है। अर्जेंटली फोन करना पड़ेगा। प्रिया। और भी बताता कूछ ऊचर तीन दो हलो। आप भी फोन पर ज्यादा बात किछे आपका भी मैटर काम नहीं करेगा। इनका मैटर काम करना बंद किए तो कई साल भीत है। तो क्या कहा। इतना शौक्ययों हो रहे हैं अं haircut मैंटर मतलब ब्रेन मैंने भी तो भी कहा बेटी मैंटर मतलब सच में ब्रेन होता है क्या हाँ अंकल तुम ये सब कैसे करोगे पता नहीं लेकिन मधू से ही शादी करना मेरे लाडले बेटे को कौन मना करेगी ओके माँ बाई बेटा अपना खयाल रखना अपना खयाल रखना हेलो मधू अब तुमसे अजिंटली कुछ बात करनी थी ओगर्स्ट शादी फिक्स हो गई I'm so happy मैं कितनी खुशू पता है दस दिन में शादी है शादी के बहुत सारे काम है यह बहुत यह एक्साइटिंग होगा देखना बहुत मज़ा आने वाला है कपड़े खरीदने है गोल परचेस करना है महंदी लगवानी है तुम्हें अपने सारे फ्रेंज को लेकर आना है शादी के सारे काम तुम्हें करने पड़ेंगे अगर तुम यह सब करोगे तो मेरी दीदी पूरी जिन्दगी कभी नहीं भूलेंगी तुम्हारी दीदी मुझे कभी नहीं भूलेगी मतलब दीदी की शादी हो रही है ना शादी तुम्हारी दीदी की है अच्छा बताओ, तुमने फोन पर कहा था कोई जरूरी बात है, इतना सीक्रिट है क्या वो मैं, कैसे बताओ अबे इतना टेंशन क्यों रहे हो, हे भगवान अल्ला जीजस, सोचो और बता दो हे भगवान अल्ला जीजस, मैं शादी करना चाहता हूँ शादी, तुमने लड़की सेलेक्ट कर ली क्या, रेलेटिव्स है क्या, हमारे कॉलेज की लड़की है क्या, हमारे ग्रूप की लड़की है, ए, बताओ, कौन है वो, कौन है, कौन है, कौन है किल्ग। मैं लोग मेरी लाठी पकड़ता है पदमाश कबसे मैं तेरा इंतिजार कर रहा था अब जाके हाथ लगा है तू बताता हूं तुझे कुछ पता है इसने नहीं सर सर कुछ लड़कियों की डेट बॉड़ी पहाड पर पड़े हुए मिले हैं हमारे कॉंस्टेबल्स ने फोटो वेज़े हैं सर क्या रहे सबके साथ तुने मधुमति को भी मार दिया हां मधु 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 कैसे मर गई मैं स्पार्ट पर जा रहा हूं मेरे वापस आनी तक इससे सचो कलवाना ओके सर सर एक पर दो दिखाईए पहले बारता है फिर जैसे तुझे कुछ पता ही नहीं असल रातक कर रहा है थीक है मेरे वापस आने तक अगर तुने सच नहीं बताए ना तो तुझ खत्म हो जाएगा समझा आ रहा हूं मैं बेंकर तु बाहर जाकर चाय लेकर आ जी ठीक है सर एसबी साहब खुद आ है इसका मतलब मैटर सीरियस है तुम लोगों को देखकर लग नहीं रहा है कि तुम लोगों ने इतनी बड़ी गल्ति की होगी तुम लोगों का इंकाउंटर करने का ये लोग प्लान कर रहे हैं आसपास के थाने की पुलिस भी आ रही है अगर उनके हाथ लग गए तो तुम्हें काट डालेंगे तुम्हारी उम्र का मेरा भी बेटा है मुझे कुछ नहीं होगा तुम लोग जल्दी से भाग जाओ जल्दी जाओ अरे जल्दी जाओ यहां से निकलो यहां से मेरा काम तो हो गया बस अब आपका इंकाउंटर बाकी है रुख जा यह रुख जा यह अगर मदू जिंदा है तो मैं उसे किसे भी कीमत पर लेहांगा लेकिन अगर इस बीच मुझे कुछ हो गया तो क्या कह रहा तो मेरे पापा को सौरी कह देना रुख पीछे ले पीछे ले ह्इघ को आपकत्या आंगर तू लेहां इंउल का ज自टि मारे जल्थ इन्दी प्त homosexual जाओ जल्थ लेजाओ हूं जाओ प्त işte ह्ट्षर कुछे होड़ अर्चे मेरे खुछ "- ऐas है यह रव् Agrebone हमें अर्ण एम्ड़य कोई मैं एम एंपूर मुष्टाएं काइव ए जगा खुड़ाएं गेम कावद मोग्या कहां गया वो? कहां है? वो लोग मुझे मार कर यहां से भाग गये सर तुम लोग कहा थे? सारे पुलिस वाले मर गये थे गया या फिर वस्सूली पे गये थे? पाहड पर लड़कियों के लाज मिली है यह सुनकर सby क्वाट वहा है सर कर देखते हैं आईए सर इसके पीछे चाहिए जिसका भी हाथ हो चाहे वो कितने भी लोग हो सो रोस्त से पहले वो मेरे सामने होना चाहिए है अरे क्या हुआ फिर्ट दो मिनिटा एक्सिनेंट में उसकी आखों कि आप्टिक नर्व सीवियरली डैमेज हो गई है इसलिए उसे ब्लड दिख रहा है अगर ऐसा हुआ तो डैमेज्ड नर्व पर प्रेशर पड़ेगा और ब्लरनेस और ज्यादा बढ़ जाएगी क्या कहा आँखों में आँखें डाल कर देखेंगे तो लड़कियों को हमारा प्यार दिख जाएगा अरे यार वो सब हमारे दादा पर दादा की जमाने में होता था एक मिनट है उसे पंगा मतले चुबे तो ऐसा क्यों कह रही है क्या भे लफंगे क्या रे प्यार की शुरुआत होती है आखों से और धीरी धीरी बढ़ती है लिप टू लिप से खत्म होती है थपड़ से चलबे पागल कहीं का इसकी तो लगता इसके मोड़े दिमाग में ब नहीं यार उसके बताने तक वेट करूंगा मैं किसको बताने तक हाई शादी में कैसे इंजॉई करेंगे उसका प्लान कर रहे हो तुम दोनों का मामला शादी तक पहुंच किया है और डबिंग फिल्म की तरह कैसा एक्ट कर रहा है तेरी वजह से मैं उस बेकार सी लड़की इसे थपल खा गया ची मित्र दोही ऑगस को डाटो मत मैं कह रही हूँ ना नाइन डेज में शादी है नाइन डेज में शादी है हां और अल्रेडी मैंने सभी को बुला लिया तुम भी आना हमारे बिना तुम्हारी शादी है शादी उसकी बहन की यह का पैदा हुई अरे वाँ जगे तो बहुत अच्छी है ना चलो तुम्हारी बहुत अच्छा है मामा जी क्यासी हो बेटी आपके होते हुए मुझे किस बात की कमी सूपर वैसे आप जनता और मेरे अलावा कभी अपने बारे में नहीं सोचेंगे क्या मुझे क्या हुआ है बेटी क्या हुआ है देखिए कैसे मुझे नीचे जुग गई है बहन आ गई तो घर में रोना का गई ए मदी कैसी हो तो मैं आच्छी हूँ मामा जी भाईया और दीदी खुश रहो बेटी शादी धूमधाम से होनी चाहिए अमारी शादी तो धूमधाम से होगी मतलब घर की शादी की तरह तयारी करेंगे शेव इसकी रहने के इंतिजाम कर दो ठीक है बड़े साब वैंकट सुनना जरा बहिया अंदर ले जो इन आया बहिया वैंकट भाईया मुझे एक डाउट है ऐसा डाउट भाईया बाहर मधू ने दीदी मामा जी और भाईया कहा उनके भाईया ने मधू के मामा जी को कौन है और यह बताओ तुम कौन हो क्या बात कर रहे हो मधू ने आपको बता है नहीं क्या मधू के बचपन में ही वीर नाइडू जो उसके पिता है वो अलग हो गय थे इस कारण बड़े साब ने अपनी शादी भी नहीं की शीवा भाई को अपनी बहन से बहुत प्यार है म मामा को वो भगवान मानती है इसलिए मामा होने के बाद भी उनको बड़े साहब बुलाती है मालिक भाई शादी का कारण भाई उसने सब के समने मुझे लात माली एई उस घर में शादी होगी या बाम भटेगा उस बड़े साहब के परिवार में एक-एक आदमी के उड़ जाएंगे शादी के बाद तुम्हारी दिदी अमेरिका जाने वाली है इतना दूर इसको भीज़ना मुझे पसंद नहीं है फिर भी तुम्हारा भाई अच्छा रिष्टा लेकर के आया ऐसी लिए मैं मान गया हूं एई तुम्हारी बेंच जहां भी रहेगी उसकी सार आए हैं और अगी आवैं धुला दंग जा की आपको जो भी चाहिए वह आपको रहा कर देना है आप बस बताएए जले की आता हूं उथे हैं इसकीत् людям कुले देसे ब्सक्राइब उ επιचाए वीड़लार माशमारी प gli व thrive a Believe. अधिनी कर आदा ना ना वार या रम भी से चैसे मेरे मेरे परेंस को पूछा क्या रजोल धूरु है मडम इनके पास हाफ है, फुल चाहिए बोल रहे हैं, दारू काफी नहीं होगी, इसलिए दारू लेक्या लाँ सीता, आगस्ट, ये सीतराम, ये मेरा फ्रेंड, तुम्हारे साथ ही रहेगा ये फ्रेंड है तुम्हारा, मेरे कितने सारे फ्रेंड है, पता है, अकर मैं टच भी करूँ तो, वो पागलो की तरह मेरे पीछे बढ़ जाते हैं, निकल जा, निकल जा, मुदो तुस्य प्यार करती है, समझ ले मैं तुम से बात कहना चाहती हूँ, तुम सच में बड़े कमाल के हो, राजा बताओ ना मैं किसके साथ सो, तुम सब लोग मुझे कंफ्यूज क्यों करे हो, बताओ ना किसके साथ सोना है मुझे, उसके साथ, उसके साथ, मतलब कि सारा बेट मेरा ही है, क्या, मुझे राजा हमारे ही है चलो ना जल्दी सो जाते हैं सुबा साड़ियों का सेलेक्शन भी करना है यह मेरे पीछे क्यों पड़ा यार ठंडी लगे तो चाधर ओड़ लेना क्या ओड़ ले इस नाइट को कहां फायर लगेगा पता नहीं हाई गाइज हलो सुपर सीनियर सड़नी इतने भारी अगे यही पर घर बसाने वाले होिए यही चूप रह भाई मजाग का समय नहीं है जब से उस लड़की के साथ शादी की है मेरी जिन्दिगी पूरी तरह से नरक बन गई है घर का सारा काम मुझसे ही करवाती है मेरी बेटी याद है न छे महीने की हो गई जब वो पोटी करत राइट लेप्ट राइट लेप्टट राइट रिठ्ट राइट मेरे हाथ की रहे खतम हो गई है इसी बीच मदु ने फौन किया तो थूटा रिलेक्स होने के लिए वहां से भाग कर यहां गया तुम सब कैसे हो हाथ जोता हूँ हाँ तोला उपर करके लगा दे बहुत अच्छा लग रहा है बोड़े सहब की मौत कैसे हुई है सबको पता चलना चाहिए लेकिन पता ना चले किस ने टपका है बिना आवास के काम हो जाना चाहिए ठीक है भाई हो जाएगा ऐसा मत कर वो भगवान है मेरा दुष्मन तेरा भगवान हो सकता है नेरा नहीं अगर टांग अड़ाई तो तुझे भी मार दूँगा क्यों रड़ी तेरा बेटा कुछ कह रहा है क्या कुछ नहीं साहब वो मेरी बेटी के बारे में पूछना चाहता बेटी के बारे में ये क्या चाहता है ये बात मुझसे ज़्यादा तुम्हें पता है बेटी नीरजा आ रही हूँ अंकल तुम्हारे पापा क्या रहा है तुम जाना चाहोगी मेरा आपके अलावा और कोई नहीं है तुमने देखा ना गरेड़ी तुम्हारी शकल देखना तुम्हारी बेटी को भी पसंद नहीं है उसका बाप अगर बनना चाहते हो तो ये जो तुम जिस तरह की जिन्दगी जी रहे हो ना उसे छोड़ना होगा साथ, एक बार अगर उसके साथ आप रेडी अपपा यहाँ, साथ मैं एक बार जो फैसला कर लेता हूँ तो वो पत्थर की लकीर होती है ये तुम्हें पता है ना, इसका घमन अब तक कम नहीं हुआ है जिस दिन मुझे यकीन हो जाएगा कि ये बदल चुका है तो उसी दिन इसको जो चाहिए वो सब मिल जाएगा ये देगा और मैं लूँगा मतलब मैं इसके नजरों मैं भेका रही हूँ अब तो इस शादी को मौता में बदल के रहाँगा मैं तुझे छड़ूँगा ले, मार दूँगा, चाहँ से मार दूँगा तुझे रूख जाएए, चाचा क्या हो गया चाचा, क्यों लड़ रहे हो आप लोग? आँख के बदले आँख तो पूरी दुनिया अंधी हो जाएगी बैट कर शांती से बात कर सकते हो ना इससे क्या बात करूँ मैं? मेरे खेत में आने वाले पानी को ये दूसरी तरब भेज देता है मना किया मैंने मेरे खेत में जो पानी आता है उसे ये रोक के अपने खेत मे लेकर जाता है ये देखकर मैं कैसे चुप रहूँगा? अगर मेरा खेत सुकता है तो इसका भी सुकना चाहिए नहीं मेरे खेत में पानी आएगा नहीं इसके खेत में मैं सही कह रहा हूँ ना चाची लड़का छोटा है लेकिन फैसला बहुत सही किया है अगर मन्जूर नहीं तो बड़े साप के पास चलते हैं अरे जीप में बैठाओ इन सबको इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है सर चोड़ी सी प्रॉब्लम है सॉल्व कर लेंगे या बड़े साप के पास चले जाएंगे आप जाए ना सर मुझे जाने को बोल रहा है पहरे तू चल पुली स्टेशन ले जा रहे हो मेरी ड्यूटी चोड़ दो जल्दी से स्टेशन चले जाओ ये सब हमारे बड़े साप देख लेंगे बड़े साहब वो कौन है बेर लगता है इस गाओं में नएने आये हैं इसलिए इने बड़े साप के बार में पता नहीं है इस बार छोड़े देते हैं ए मुझसे कभी उलजना मत परना खत्म हो जाएगा समझां जाइए सर जाइए वैसे भी खेतों में बहुत सारे काम पड़े हैं भाईया और मामा जी के मानने के बाद राओ को बताने की बात कर रही हो पहले उसको बता कर मना सकती हो ना टेंशन मतलों दीदी आपकी शादी होते ही बता दूंगी और फिर दो क्यों है वो लोड़का आपकी पहचान का है क्या मैं उस लड़के को बहुत पहले से ही जानता हूं यह गलती से कोई मार्ट अदर ना आ जाए दर्वासा बंद करो बहुत प्यारा है यह मैं देखो मेरी मैंदी प्यारा है अच्छी है मुझे खुश्बू आ रही है जरूर यहां कोई है कोई मड़ तो है यहां पर कहा है हड़ी तोड़कर जूटे केस में फसा दूंगी और यह क्या यह बुड़ी इतनी वाइलेंट कैसे हो रही है वह निर्भया केस की बात कर रही है मेरी बीवी मुझे जान से मार ड़ा कराया और भी भागने की बाद्वे तो आप क्या करें अब आए गया हुआ है क्या हुआ हुआ है यहां किया हो इसका दिल तुम पर आ गया है रहे तेरे आगे हाथ जोड़ता हूं यह वो बढ़िया निर्भया कि इसकी बात कर रही है मदू कह रही है कि उसका मामा चमडी उधेर देगा अरे मान गया मान गया मान गया तू रात में आकर जो करना होगा उखर लेना अरे अच्छी अच्छी साडिया है वाव कितनी जादा अच्छी साडिया है यह मदू यह मुझ पर कैसी लगेगी मेरे हिसाब से तुम पर कि अधिक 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 हैं और यह वह बुद्धी कोई मामूली इंशान नहीं है क्या बात है सीनियर अरे आइस का टुकड़ा ले आओ यार पूरी दुकान गरम हो गई थोड़ी ठंधक मिल जाएगी अप्पा अप्रे यार कुछ नहीं मेरी बेटी की याद आ रही है बाइ बाइ काम हो गया कि अरे सही तरह से काम करो भाई उस बूड़े को मारने के लिए सारा सामान चिपा कर रख दिया है सब आसानी से हो जाएगा कि शिवा आ रहा है आ बाई आ रहा है फूर लेकर आ इस तरफ जाओ अरे क्या कर रहा है तू ठीक से काम करना कि मैंने कहा था ना शादी में बहुत सारे नए नए लोग रहेंगे सब बड़े साब करिश्टेदार है जा ठीक है यह रस्गुलाब इतने फूल कापी नहीं होंगे और फूल लेकिया मुझे काम बता रहा है अभी बताता हूं बुलाब का फूल या कमाल का फूल गेंदे का फूल या चमेली का फूल मोंगरे का फूल या सुरज मुखी का फूल तेरी तो दू क्या रस गुला सुर्य मुखी का फूल चादी में लगता है क्या बेवडे ना लायक भाई में तरे आगया हाज जोडता हूं तुझे बुल गलापुरा सूख रहा है सेनियर बैली डांसर की तरह एकदम मस्त है यार्ट बैली डांसर मतलब अरे वको अरबियन जल पर ही लग रही है मक्खन की तरह मस्त है यार्ट अरे वाह इसको देखकर दिल धग धग करने लगा हे एंड्री मदू अच्छा तो इतनी फ्रेश कैसे बॉइफ्रेंड नहीं है क्या आप कौन है इतने होट लग रहे हैं चलो दीदी के पास चलते हैं है होटी यह नॉटी अगर लाइप में मिले तो विराइटी अबे वो यह क्या है आखरी मिनेट में बुलेट ट्रेंड मिस होगी ऐसे चेरा बनाए फर लड़किया ऐसी होती है वो उसको लेकर अंदर चली गई जैलेसी यार्ट जैलेसी मधू को किसलिए अरे इसको बताऊंगा तो इसको समझ में नहीं आएगा यह ट्यूब लाइट स ज्यादा स्ट्रीट लाइट से कम है तू इधर आ रहे तुझे समझाता हूं इधर बैट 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 जा बैट जा बे अरे जैलेसी लड़कियों का पैदाशी हक होता है मधू के अंदर जैलेसी बढ़ा उसके अंदर से प्यार बाहर निकलेगा यहां स्विश अरे क्या बात है बहुत बढ़िया क्या नाच रहा है तो अंदरी बढ़िया मधू को बुरा नहीं लगेगा तो मधू का लव लव उचल का पार निकलेगा इतने फिल्में देखता है अक्कल नहीं आते है है सुनो मधू को अगर इस बारे में पता चलना तो हमारा प्लान फेल हो जाएगा हाँ हाँ पता तो चल गया लेकिन ऐसे पता चलना तो किसी फिल्म में ही नहीं है सही से लगा भाई क्यों भाई लेट क्यों आए लड़किया होंगी इसलिए गेट अब बदल लिया बागी के सब कहा है वहाँ पर बोल भाई काम हो गया पूरा हाँ कि अज़िए पाड़ी ने तो फाड़ दिया भाई पागल कहीं कि फार दिया मतलब एकदम लाजवाब लग रही हो थैंक यू वैसे, वाट इस दा मीनिंग और पगली कहीं कि इसका मतलब होती है सुन्दर लड़की थैंक यू तुमने भी तो फार दिया पागले कहीं कि ठीक है, चलो चलते हैं, लिपस्टिक का शेड़ तो बढ़िया है अरे बापरी, ये तो जबरदस्ट आइटम लगते है यार कौन है ये? ये मेरी है अरे वाँ, उसकी कमर हिल रही है, देखो सुपर सीनियर उसको पुरी नजर से मत देख बख रहे है, वो तेरी बहन है नहीं नहीं, वो चक्का है पक्का राज्जा बागो हाँ यर, सच में हाई हाई सीता हेलो वाँ, क्या चांस दिया है, अब देखना तुम ये जो सीता है अब उस राज को आधिराथ को अपना जलबा दिखाएगी साडी बहुत फिसल रही है, तो आसी रहने दो लड़कों को मजा आएगा ना वाट देखा ना अच्छा डालिंग साडी इसे नहीं पहनते हैं ऐसे लिखकर ऐसे इसे अंदर घुसाना चाहिए, साडी हमशा नाभी के निचे पहननी चाहिए, समझभाया ना वाट इस दे मीनिंग ऑफ नाभी अरे बेली बटन ब्रह्मान की सेकंड कैपिटल सीटी यह वो तो फ़र्स्ट कॉन सा है मेरी भी साडी फिसल रही है ठीक कर दो ना अरे चोड़ मुझे नहीं चोड़ोंगी उसके पास ऐसा क्या है जो मेरे पास नहीं है अरे इसको दूर करो मुझे से दबारी है मुझे अरे जोर से दबारी है मेरे साड़ी कर दो ना यह लोग अचानक से कहां गाइब हो गए हो राजा कहां हो वहां पर वह हमेशा मेरे पीछे ही क्यों पड़ी रहती है यार बाबरे आग्या एक टिकट में इतने लोगों को फिल्म कैसे दिखाऊंगी मैं आइडिया दर्वाजा बंद करती हूं अब हमारी जिंदिके में सिर्फ अंधेरा है रोशनी लाने वाला कोई नहीं है क्या आप लोगों के लिए मैं रोशनी ही तो लाई हूँ आइडिया एक तामें बल है सबके सब एक साथ कूद पड़ते हैं हमें तेरी जात का वो हमारा गैंग्रेप कर देगी उसे सबग सिख कहा जा रहे हो मेरी बात तो सुनो अरे आओ ना अरे अब तो बहुत समय है आओ ना अन्दर आओ ना इत्ति जल्दी भी क्या है बाहर जाने की आजाओ अरे आओना मुझे सोच मिल गया यह खत्म नहीं होगा ऐसा लग रहा यार तुम्हें तो दम ही नहीं है मुझे मज़ा ही नहीं आया लाइट बन करो ना नहीं यार यह मुझे कच्छा निकल जाएगी अरे सुपर सीनिर ऐसे क्यों खड़े हो अरे मेरी पैन चिची अंडर वियर भी उतार कर ले गई अरे मेरी मां अंडर वियर दे दे तेरे पैर पढ़ता हूँ मेरी बीवी अगर इसको पता चलेगा तो मेरी क्लास ले लेगी मैं भागता हूँ अरे शर्ट है मेरी इस शर्ट को लेकर ऐसा लगता है जैसे कि इस शर्ट के अंदर तुम ही हो राजा हो राजा कितना फानी दाई जब से आई हो तब से देख रहा हूँ उस पर तुम कुछ सादा ही ध्यान दे रही हो अगर साहब को पता चला तू भाया राओ उसे पसंद है राओ भी बहुत अच्छा लड़का है मैं जिसे पसंद करती हूँ आप उससे मेरी शादी करवा रहे हैं किसी तरह से मामा को मना कर इसकी शादी भी उससे करवा दीजे आप और मामा जब मान जाएंगे तब वो इस बारे में राओ को बता देगी अब तक कुछ नहीं बताया है भाया हमने मना कर दिया तो मैं उसको पसंद करती हूँ ये बात राओ को पूरी जिंदगी नहीं बताऊंगी हाँ बोलिये सर फोटो भेज दी है मैंने कितने पुलीस फ़लो को भेज़ेगा मुझे नहीं पता है राओ की पूरी कहानी और उसके कुंडली चाहिए मुझे ओके सर ओके सर जरूर भाई हमने जो भी हत्यार चुपाए थे वो सबके सब खार को है लगता है शिवा को पता चल गया अगर पकड़े गए तो जीते जी गला काट देगा वो हमारा मैं जा रहा हूँ जा रहा हूँ शिव मार देगा इस बात से डर रहे हो गया इसी डर से आपके अपने भी आपको छोड़ कर चले गए और अगर आपने बड़े साहब को मार दिया ना तो शिवा आपको छोड़ेगा क्या चचा इस गाओं के लोग आपको और आपके लोगों को जीने देंगे वैसे भी सब खत्म होने के बाद आप क्या हासिल कर लोगे जब तक जिन्दा हो तब तक कहीं छिप कर जीने के अलावा सच है की नहीं? बुलिये ना चचा वैसे भी मरने और मारने से समस्या खत्म नहीं होती है कभी जब हम बदलेंगे तब खत्म होता है वैसे भी पॉलिटिक्स में आगे बढ़ने के लिए मारने की जरूत पड़ती है इंसानों को इंसान बन कर जीतो इतना काफी है टेंचन मतलो चचा शिव को वेपन्स नाम इले इसलिए छिपाने वाले हम ही है उसको अब तक कुछ भी पता नहीं है अगर अब भी आपको लगता है कि आप ही सही हो तो आपकी मरजी मैं बीच में बिल्कुल नहीं पड़ूँगा और अगर लगता है कि आप गलत हो तो आप बड़े साब से माफी मांग लीजिए उनको मारने की बजाए जो हासिल करना चाहते हो वो आपको जरूर मिलेगा मुझ पर भरोसा करो चाचा जो जाचा जाचा जो जाचा जाचा बारेसा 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 बारेस मुझे माफ कर दीजिए मैं ना गबा तुम बदल गए अच्छा है मुझे बहुत खुशी हो रही है यह विश्वा वो जादात के कागजात लेकर आओ जाओ जल्दी लाओ इसी बदलाओ का मैं इंतजार कर रहा था मुझे बहुत खुशी हो रही है पापा हां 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 चलाओ चलाओ शुक्त मत्रदार था ना हो सच में हां हां हाँ हाँ सच में जित्वर मुरी कसा है अहाँ राओ के पेरेंट्स के बारे में पता लगवाया बहुत ही अच्छे लोग हैं वो वो लोग तुम्हें पसंद करते हैं ये भी पता चलाएं मुझे भी राओ बहुत पसंद आया ये शादी हो जाने के बाद साहब एक प्रोजेक्ट के चक्कर में दिल्ली जा रहे हैं दौतने के बाद मैं उन्हें मना लूँगा तुम्हारी शादी करवाने की समयदारी मेरी है भाईया थांक्यू भाईया थांक्यू ये थांक्यू सो मच भाईया अभी वह इंड़ी लूँट वुआ है एप जाए अप जाबे मैंने काथ उद्रानाओ भी जोज़े तुम्हारी पुआ उद्रान ये वह जबाद पुआज़ सरस्यूद प्रवाद राज़ा राज़ा रॉट रॉट बेटा वार वदू के लिए वर्माला लेकर आओ बेटा ठीक है पंड़िची अरे जीजा जी फोन पर ज्यादा बात पत कीजिए अभी अभी शादी हुई है मैटर काम नहीं करेगा अरे मैटर मतलब ब्रेन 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 तुम्हें एक बात बताओं क्या है अभी नहीं बात में बताती हूं भाई बाम नहीं बटा भाई बाम नहीं बटा बड़े साहब को दिल्ली के हवाई जाहद में बिठा कर लाटने तक ये बॉम किसने लगाया है मुझे पता चलना चाहिए हलो फ्रेंट्स आप सभी को अर्ली मॉर्निंग फाइफ ओक्लॉक अठना पड़ेगा एक ब्यूटिफुल लेक के पास लेकर जाओंगी ओके अर्ली मॉर्निंग रात को तु मुझे बहुत काम है मधू के दिल में जलेसी बढ़ाने के लिए मैं तुमसे ग्लोज हुआ था आइम सो सॉरी है मधू कॉंग्रेट्स शादी फिक्स हो गई ना मेरी शादी किसने बोला तुम्हारे मामा ने कोई रिष्टा फिक्स किया है तुम्हारे भहिया ना बताया मुझे ओ सॉरी लगता है तुम्हें बताया नहीं सॉरी सॉरी अब तेरे मुस्कान गायब हो जाएगी बेटा सच बात है भहिया ने मुझे भी बताया तुम टेंशन लोगी इसलिए उन्होंने बताने से मना किया कॉंफरेंस कॉल करती हूँ उनसे बात कर लो ठीक है बड़े साप में अगर एक बार फिक्स कर लिया तो वो फैसला बदल नहीं सकता है तुम्हें पता है ना फिर भी मैं ट्राइ करूंगा तुम टेंशन मतलो हलो अधू टेंशन मतले ना तुम क्या हो तुम्हें वाव ब्यूटिफुल इस गाहों को इन खेतों को देख कर तुम्हारे मामा जी को वाकई हाज जुढने का मन करता है मेरा उनकी तरह बनने की कुशिश करने वाले तुम्हारे भाईयों को सब को तुम्हें कल इन सब को छोड़ कर जाना होगा जाना ही पढ़ेगा मद्धू बचपन से जो मैंने ठाना है वो मैंने हमेशा पुरा किया है पापा से डाट नहीं खानी है इसलिए मैंने बचपन में ठान दिया था हमेशा जीता हाँ गौलेज में टॉपर रहने की खोईश थी वो पूरा किया केमपस इंटेव्यू में टॉप कमपणी में सेलेक्ट होने की इच्छा थी, वहाँ भी जीत गया, लगता था तुम ही मेरी जिन्दगी हो, लेकिन यहाँ पर मैं हाराया जीता, यह समझ में नहीं आ रहा है, लाइफ में फॉर्स टाइम तुम से प्यार हुआ है, इतना कि बोल रहे हूं वो सुनो, लाइफ में सब कुछ हमारे मन मताबिक नहीं होता, कई बार हमें एज़स्ट करना पड़ता है, अगर ऐसा करेंगे, तब ही हम लाइफ में मूव करेंगे, तुम मुझे अपनी लाइफ में बस, पासिंग लाउट समझो, बस, कल्यां से जाते समय, मुझे से मिलने की कोशिश मत करना, बाई, बाई फॉरेवर, अरे, क्या हो, अरे, मैं बागल हो रहा हूँ, यार, मधु जब दिना जबाब दिये चली गई थी, तो कभी ना कभी हाँ बोलेगे, इस बात की उमिद थी, लेकिन आज तो वो भी खत्म हो, इस गाउन, इस गाउन फॉरेवर, अब मैं क्या करूँ, यार, कुछ तो बोलो ना भाई, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मुझे मद हो चाहिए, बोचाहिए बस, मामबा जी के खिलाफ मैं नहीं जा सकती, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm really sorry, भूर भूर जाओ हो तुर में नेजयी चाहरा इस 스दस्टञा इस दिदे। सरथ anni जाओ हो सरथ ? जए क्यों लिखना रहे है ? उनने चाहरे में आधी है ? डी होलाइ 좋아ate ? मतलब उसनी जो कुछ भी हुआ था उसका बदला आज ले रहे हो ना हमसे हमें क्या समझ रखा है इतना कुछ होने के बाद हम चायन की नीम सोते रहेंगे क्या जब तंडा पड़ेगा ना तो जो किया है सब बाहर आ जाएगा पुलीस से बंगा लेता है पतमाश कहीं का चल ठा अपना काम हो गया बाई बाई सुबर से बड़े साब को फोन लगा रहा हूं लेकिन उनका फोन लगने रहा है इसलिए मैंने पुलिस को फोन किया आखिर क्या हुआ है तलाब के पास गया था मदू मेंसा वहाँ पर नहीं मिली क्या बात कर रहा है तू राओ ने मदू मेंसा आपके साथ कुछ गलत किया, इसलिए पुलिस वाले ले गाया उसे, राहो को? बड़े साथ की भांजी को कोई ले गया? रे, क्या पुले साथ की बढ़ी चाहिए अपू थाले गया? कौन ले गया? पुसकु पुछ भुले सेंगे, जाओो पुले सेंगे गया उसे थे साथ कुछ! अखुष्ट मतु थे किसे बात कर रही है रहा है किसे बात कर रही है चाहने बात बात बडू थे अपनो बता इंडरा इसे प्लीस बात कर रही है इससे पहले जब मैं रूम में आया था तो फोन यही पर गिर गया था भाई यह कोली तेरे भेजेम उतारने में सिर्फ एक सेकंड लगेगा मैं तुझे ना मारूँ इसलिए भवान से प्राप्त ना कर तो बारा फोन करने की कोशिश मत करना मैं तो जान से मार दूँगा चलाट कमीने तू कौन है मुझे नहीं पता पैसा दिखता है नहीं पता तो इस वक्त कहां ये भी नहीं पता लेकिन मैं मध्धू को पागल पन की हद तक प्यार करता हूं आऊँगा तेरे सामने आऊँगा और तेरे सामने आने के एक सिकंड बात कमीने बचेगा सिर्फ एक इंसान वो तू हो सकता है या फिर मैं हो सकता हूं कहां जा रहा है तू यार वो लोग तुझे मारना चाहते हैं अगर तेरा ओप्रेशन नहीं हुआ तो तू अंधा हो जाएगा ऐसा डॉक्टर ने कहा है कि ऐही मधू को किसी तरह बचाना ही होगा उसे बचाने के लिए तुझे जिन्धाUR रहना होगा भले यह म मैं अंधाई क्यों ना हो जाओं लेकिन मधू को बचा करी रहेंगा तु जिससे प्यार में करता है रिसक्स क्यों ले चसन, हम भी तेरे दोस्त हैं, साथ जी हैंगे, साथ मरेंगे, तू अकले नहीं जाएगा, चल मधु और बाकी के लोग जिस लेक में लापत हुए है, वहाँ चलते हैं, शायद कोई कलू मिल जाए अवे, ये सब क्या है बिटा, इतनी जोट कैसे लगी, जब फोन पर बता चला, मेरी जान ही निकल गई, तेरे पापा को बिना बताया, यहाँ चली आई मैं, मैंने कोई गलती नहीं किये माँ, मैं माँ हूँ तो मान जाओंगी, पर आस पास की लोग मानेंगे क्या, अचा, अचा, लगता है तेरे पापा मान जाएंगे, उन्हें तो बस तेरे गलती करने का इंतिजार रहता है, उन्हें ये पता चलेगा तो वह चुप रहेंगे, तुझे घर के अंदर नहीं आने देंगे, आजा, पापा को किसी भी हालत में इस बारे में पता मत लगने देना, क्य पूरी लाइफ आपको डाटने का मौका नहीं देना, ये सोचा था मैंने, अब डाटिये पापा पेरेंट्स अपने बच्चे को डाटते हैं, वो उसे दुख देने के लिए नहीं, ताकि उसे भविश्य में कभी दुख ना हो, मैं हमेशा चाहता था कि तुम्हें जिंदगी बर मेरी डाट ना सुनने पड़े, पर इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, मैं जानता हूँ ये जाओ को कि अच्छी डाट व रच जवाच़् हो कर में का पर समय धुख झाएّ एचा राट तुम्हारी घूत! यहाँ टायर के निशान है लगता है मधू को इसी रास्ते ले गए होंगे मधू का फोन मिल गया लगता है चार्जिंग खत्म हो गई है बाउर बैंक दे चार्जिंग खत्त है मतलब गैलरी में कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा देख हमने बुलाया तब आये नहीं रगता है अभी हमें डराने के लिए आ रहे हो साइलिंट रहो देखो अरे मुझे गाड़ी से टक्कर मारने वाला यही है अरे इसको मैंने कई और भी देखा है कहां देखा होगा है शादी में किसी से बात करते हुए देखा अगर यह बात मैं बड़े साब को बताऊंगा तो मधू को ढूणने में आसानी होगी अच्छा इंगेज आ रहा है यार तो जल्दी से शिव को फोन करो ना मधू परिस आज़ी बागो जल्दी रुक जलो रुक जा वो पुलिस वाला तुझे मानना क्यों चाहता है वो मुझे क्यों मानना चाहता यह जानने से ज्यदा मधू को बचाना बहुत जरूरी है मेरे लिए चलो थोड़ा सा मिस हो गया लेकिन मैं उसे छोड़ूंगा नहीं मधू ने जिस फोन से फोन किया था मैं उस पर ट्राय करता हूँ तुम जाकर बाइक लेकर आशा यहां इतना सब कुछ हो गया मुझे फोन क्यों नहीं किया मैंने सुचा था कि आपके लौटने तक सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूँगा यह कापलियत दिखाने का समय नहीं है मधू का कुछ हो गया तो बड़े साब अभी अभी मधू का फोन आया था उठाने से पहले कट गया उसे कुछ नहीं हुआ है आप टेंशन मत लीजिए सारे चेकपुस्ट को अलर्ड कर दिया है वो यह सिंगनस को भी ट्रेक कर रहे हैं अगर राओ मिल गया तो मधू भी मिल जाएगी उस राओ का इससे कोई संबंध नहीं है हाँ बड़े साब वो दुनों एक दूसरे को पसंद करते हैं आपके लौट के आने पे मैं आपको बताने वाला था लेकिन तब तक जितने आदमी जाहो लेकर जाहो लेकिन कल सुबह तक मधू घर पर होने चाहिए सेम टायर का निशान गाड़ी इसी तरफ गई है इस तरफ सब क्लियर है साइब वोलों मोटर साइकल से उस तरह भाग रहा है पकड़ा उन्हें भाई राओ उर इसके साथ ही रिड्डी पालम की तरफ जा रहे हैं अगर पकड़े गए तो क्या करना है बड़े साब के पास लेकिया हो फोन भाई भाई यह मेरी है में नाइदू का प्लीज भाई वो फोन फोन यह वाला क्या वो नहीं यह नहीं चाहिए अरे फोन यह भी नहीं चाहिए क्या वही भाई प्लीज दो नहीं प्लीज प्लीज जल्दी नीचे इसके क्या करोगी टायर का निचाने यह से खतम हो गया अब क्या करें हम गाडी पकका राइटसाइड में गई होगी शूर है शूर है टायर करने शान देकर पता चलता है गाडी पकका राइटसाइड में गई होगी बसे कितनी दूर हो कहां तक जाएगी वह सहाब, उस राओ का इंकाउंटर करने के बाद ही मिलूँगा सहाब हाँ, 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 मधू, अगस्ट, मधू, कहा हो, मधू, तुम, कुछ पता ने चल रहा, मुझे बहुत मार रहे है, फोन आएका, तुम मुझे मार देने के धंकी दे रहे है, अगस्ट, तुम्हे कुछ नहीं होगा, मैं हुँ ना, मैं आ रहा हूँ, मधू, पहले क्या हुआ अर्ली मॉनिंग लेग के पास जाने की बाद, वहां के विज्वल रिकॉर्ड करते समय पीछे से कोई साउंड सुनाई दिया, हमें लगा कि तुम लोग हो, अचाना किसी ने रुमाल से मुढख दिया, मैं बेहोश हो कर गिर गई, अभी तुम कहाँ, छोटा सा क्लू दे सकती ह मुझे गाड़ी में लेकर जाने वाले, कुछ तेर के बाद गाड़ी की साउंड सुनाई दिया, वहिकल की साउंड थी, शोट पर आ गया था शायद, कोई आ रहा है, हाँ, जल्दी बताओ न, डोर खोल रहा है, हेई, खोंदे, किससे बात कर रहे हैं तो, कौन है तो, हाँ दी हमिनाा's, अधा में आकि छोड़ दिया गया, एंध्टि में. क्या हओ तो, जिसे शूट किया? मधु नहीं है, मधु को कुछ नहीं क्या होए, मैने कहा न, मधु को- टुछ नहीं रहा है, मधु को छ़ोße मतु क्या होए, मधु को छोड़ कोकु नहीं होए, मधु को. एए वो बाइक वाले लड़की किदर गए रेड़ी पालम की तरफ सर हलो कंट्रोल रूम वो राओ का बैच रेड़ी पालम की तरफ गया है सारे चेक पोस्ट को अलर्ट करतो पोरी डप पो सेंडल कहा है पता लगाओ उन दोनों पर डाउट है मुझे उसी काम में लगा हूँ बड़े साहब उस वक्त वो आप को मारना चाहता था अब वो बधू को उठा की ले गया और राओ को भसा दिया है हमारे आस पास ही कोई है जो हमें दोखा दे रहा है जब तक मैं लौट के नाओं किसी पे भरोसा मत करना मुझे कुछ नहीं होगा तो बस अपना खयाल लग इस समय तू का है राओ रेडडी पालम की ओर गया है ऐसी खबर मिली है मधू के बारे में उसे कुछ पता चला है मुझे ऐसा डाउट है मैं भी उससी तरफ जा रहा हूँ बड़े साहब आप अपना ख्याल रखिएगा ठीक है एक कम नहीं होता तिरसे बेकार का आदमी तुमने किसी से बात की थी ना किससे बात की थी बताओ किससे की थी बात जल्दी बताओ अगस्ट अगस्ट था ये अगस्ट कौन है अगर दोबारा इसी तरह से मरेगी तू एक बात याद रख ले अगर दुबारा फोन किया इसी तरह से मार दूँगा याद रखना हम अग aan मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ यह बताया बेना लगता है मर जाओंगी मैं सच मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ मैं तुम्हे कैसे बताओ कैसे बताओ हे अब किस तरफ जाना है अरे, जब मैंने मदू से फोन पर बात के थी, तो दूर से कुछ साउंड सुना ही दिया था कैसा साउंड था वो, कैसा साउंड था अजान, मस्जीद, है अज़े, मदू को जहां छिपाया है, वहां पर पास में मजजीद है, यह थी, भाया, तीनो रूट में मस्जद है, कितने डिस्ट्स पे हैं, तंगिर पहले रूट में 18, किलो मेटर, रड़ी पालम रूट में 22 किलो मेटर, ओक्या, आधे घंटे में 22 किलो मेटर से नहीं जा सक शादी में बिना फिंगर के आदमी से बात करने वाला संदिल ने है, मदो को उठाने वालो और फोन पर बात करने वाला तमिल है, मतलब सब संदिल ने किया है, ये भगवान, बाइ, राज उसी तरफ आ रहा है, हम उसे ऐसा स्ट्रोक देंगे, कि उसे बहुत बड़ा जटका ल मार देना, ठीक बाई, अरे मज़िन में लाट स्पिकर है यार, तो इसके आसपस आदी बना कर छोड़ दी गई बिल्डिंग होनी चाहिए, हाँ, अरे, इतनी सारी बिल्डिंग्स में कौन सी होगी यार, जाकर देखते हैं, चलो, हाँ, तो उस तरफ ढूण लें, हाँ, हाँ, चीक, आजा, आजा, अरे, मधू, यहाँ भी नहीं है, चलो, दूसरी चेकर ढूणते है, मधू, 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 हाँ, यहाँ, यहाँ, इटे, मधू, मधू, कर दो! मुण lado था पूचस, जहें गींमें,ाइफUp मुण पईकिन कि अुपेंडें़े! प्ञिर अजय को वे वे लिए! है? बादो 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 अर तुझा कुछ उनीननन उख औठो अरे अ टुझे कुछ कुछurosक निवा तुठीक नह उठ्छा मैंने अर। तुझा टुझा थो ऐसे च बैंने बनाज आयां तुझा करनारं चौण क्योच over तू है ये सब करके तू यहां क्यों आया है मैंने कुछ नहीं किया है मैं बस राज से गुसा था इसलिए उसके अरेस्ट होने पर खुश हुआ फिर मुझे रियलाइज हुआ कि हमारा जगड़ा सिर्फ कॉलिस तक था बाहर आने के बाद तो हम फ्रेंड्स है तब ही से मैं तुम लोगों के मदद करने की कोशिश करना हूँ अगर तुने नहीं किया तो ये सब फिर किसने किया है अब भाग भाग के कितनी दूर तक जाएगा मधु आर राज कहा है वो मेरे दोस्त है मैं नहीं बताऊंगा मैं नहीं बताऊंगा एए तेरे बड़े सहब को मेरे लोग और तुम्हें तुम्हारे दोस्तों के साथ तड़पा तड़पा के मारूंगा बताएगा या मरेगा नहीं बताऊंगा नहीं बताऊंगा बाम रखने के बाद जब पकड़ा गया था उसे दिन तुझे मार देना चाहिए था कभी ना कभी काम आएगा सोचकर मैंने तुझे छोड़ दिया था अब मेरा वो काम हो गया अब उपर जा गार राओ और मदू किस तरफ गे है इस तरफ गे है बाई लोní उसको बत बारना है यह सब करने वाला शिए है क्या हमारा शुखаться यह सब ने मिलके किया था राओ और मधू को मौत की मूँ में धकेलने वाला शिवी है भाईया फोन पे करो भाईया वाईया थासा ऑच को को कि अगेश कि रुड यूसर नुड यूसर नुड PatriOY अगस्त भाईया भाईया कहा हो तुम लोग लगता है मुझे और राज को मार देंगे भाईया पहले वहां से बाहर दिखलो भाईया भाईया यही कही होगे तुम चली जाओ अपने भाई के बाद चली जाओ अपने भाई के बाद चली जाओ मुझे क्यों मारा मधूने कहा वो तुझ से शादी करेंगी और मैं उसके लिए मान भी गया मैंने सुचा पड़े सहब को भी मना लूँगा लेकिन फिर भी तुने मुझसे पंगा लिया मैंने क्या किया सब उस राव ने किया है जब वो हमारे खिलाफ हुआ तभी मार देना था पर तुम्हारी भांजी की वज़े से हम खामोश थे वो उसे पसंद करती है ऐसा उसने सिर्फ शिफ को बताया था अगर उसको ऐसा कुछ होता तो सीधा शिफ पर शिफ पर शक जाता उसके उपर शक लकर उसको पुलिस से अरस्ट करवाने वाले भी हम ही हैं उसको पुलिस से और हमारे लोगों से मरवाने की कोशिश करने वाले हम लोग ही हैं तुझे मारने के बाद उसको मैंने ही बचाया है ऐसा उस बुढ़े को भरोसा दिलाऊंगा लेकिन जिन्दा बच कर तूने मेरा पूरा प्लान बरबाद कर दिया आज यहां तेरी मौत का सिम्मेदार वो रेड़ी है मैं ऐसा उस बुढ़े को यकीन दिलाऊंगा मैं मैंने ऐसा क्या गुना किया है यह बता कर मार दे क्या किया है क्या किया है तेरी सीक के वज़े से वो नागारड़ी बदल गया उसके बाद तुझे पताए क्या हुआ इतना कुछ करने के बाद भी मैं नागरड़ी को नहीं बदल पाया विश्वा पर वो काम राज ने करके दिखा दिया उसको यही नहीं विश्वा जब मैं मधू से मिलने वायज़ा गया था तब वहाँ देखा था हमारे जंगम पहली में भी उसको देखा था उस राओ में कोई तो जादू है मुझे वो बहुत पसंद है मधू और राओ एक दूसरे को बहुत पसंद करते हैं विश्वा उन दोनों की शादी करवा देते ये बात सुनकर मुझे बहुत खुशी होई लेकिन उसके बाद उस बड़े ने जो बोला वो सुनकर मेरा खूद घौल उठा शादी होने के बाद राज को गाउं में रहने के लिए मना लूँगा मेरे बाद राज ही इन गाउंवालों की उम्मीद होगा तो फिर हमारे शिवका क्या होगा बड़ी साब जनता की सिवा करने वालों का खून गरम नहीं होना चाहिए बलकि उसको दिमाग से काम लेना चाहिए वो उसके पास नहीं है लाजनिती में वो काम नहीं आएगा इसलिए मेरी जादा शिव को और मेरी जगा राज को अगर उस बुड़ी की जगे तूने ले ली तो मैं कहां जाऊंगा बचपन से लेके आज तक मैंने जिस पॉलिटिकल पावर की खौईश की है उसका क्या होगा तो कोड़ी की जायदा किसे चाहिए यहाँ पे MLA या फिर MP बन जाऊंगा तो इससे सौ गुना सादा कमाऊंगा जरूरत पूरी होने के बाद उस पुड़ी को भी काट डालूंगा पावर में जो मज़ा आता है उसके लिए मां क्या बाप क्या बेहन क्या और भाई क्या और उस पावर को पाने के लिए बीच में जो भी आएगा मैं उसे पार डालूंगा गाहों की भलाही में मैंने कोई आच नहीं आने दी पर मेरी परवरिश में हाँ चा गई वो हो मैं देख रहा हूँ इससे ज्यादा मैं दुखी नहीं हो सकता अब तक मैं तेरी मार सहता रहा क्योंकि तू मधो का भाई है सिर्फ उसे एक रिस्पेट की वजह से अगर भाई को मारने की कोशिश करेगा तो कोई भाई कोई रिष्टेदार नहीं मैं किसी को भी नहीं छोटू आँ याई है अब हो रहो मेरे भाइया को क्यो मारे हो चुरो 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 यह सब करने वाला मैं ही हूँ भाईया मुझे यकिन नहीं होड़ा भाईया यह मेरे भाईया ने की हो भाण में गया तेरा सेंटिमेंट मेरे सामने से दूर हो जा मैंने कहाना यह यह जबीदे यह तु मधो का भाईया इसलिए कुछ नहीं कर पा रहा हूं मैं तेरा बस दो मिनिट के लिए सोच यहां जो हुआ किसी को नहीं बताऊंगा किसी को भी नहीं जानवरों की तरह नहीं इंसानों की तरह सोच सुदर्शा मधो नहाँ ओगस्ट हाँ हाँ टो मधो मधो मधु तुम हागी नहीं कुछ नहीं होगा मैंवे बचा लिया तुम है तुम Χार्श नहीं होगा या मधू हाँ आखुस्त, तुम्हें बात बताओं, मैं अभी कुछ नहीं सुनूगा, बहले चलो अस्पताल चलते हैं, जलो हैं, मैं तरे बीच में आ रहा हूँ ना, मुझे मार दे, लेकिन मदू को छोड़ दे, फ्लीज, मुझे मार दे तुमने अगर शू को नहीं मारा होता, तो वो इन दोनों को ज़रूर मार देता, तुमने बहुत अच्छा काम किया, एस बी मुझे एक बात बहुत पसंद आई है, मेरे लिए उसने अपने प्यार को त्याग दिया, बहुत तकलीफ सही, और मधू को मेरी बहु बना कर लेकर आया, अरे बेटा हो तो ऐसा हो पापा ये ना थोड़ा जादा हो गया, भाया ने जिससे प्यार किया, जिससे शादी की, वो मधुई है, सुनो, ब्रह्मे जीने का हख सबको है, और तुमको भी, कबड़ी, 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 कबड़ी चीट, रूख रूख रूख, अच्छा नहीं रगए गाया, पापा देख रहे हैं, अरे रूख रूख, अभी बताती हूँ, रुकने के लिए कह रहा हूं, रूख जा, ओके, सॉरी, सॉरी, सॉरी झाल झाल